हेलो प्रेंट्स विल्कम बैक टू मैच चैनल आज हम बनाएंगी सेम आरू की सूखी सब्जे बहुत ही टेस्टी सब्जे बनकी रेडी होते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहां पर मैंने 200 ग्रम यह सेम ले लिया है ग्रीन वाला आप किसी बतारा की सेम ले सकते हैं औ और इसको एसे टोड़कर के इसकार रेसे को निकाल लेना ही यह खाने वक्तम हुमे आते हैं तो बिल्कुल भी अच्छे नहay लगते हैं तो इस तरह से तोड़ेंगे तो आसाणी सी इसका रेसे निकल जाता है तो इस तरह की से 2 से 3 पीज मैंने कर लिया है इस तरह किसे हम सा मोटा नहीं कटना है नहीं तो पकेंगे नहीं और अभी हम इसका भूझिया बनाएंगे तो 2-3 टेबलिस्पॉन हम यहाँ पर ऑिल डाल देंगे और जीसे ही गरम हो जाएगा हम यहाँ पर डाल देंगे सरसो सरसो को यहाँ पर अच्छे से चिटिकने है और इसका हलका सा brown color आ गया है तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे से इम और अलु को एक ही साथ में हम डालेंगे और अब हम यहाँ पर डालतेंगे नमक टिस्ट के कोडिंग अपनमक डाल देजिये और half incumbent स्पुन हल्दी पॉडर मैंने यह पर वन टेबलस्पुन डमक डाला है और इसको मिक्स कर लेंगे और धक करके कम से कम आठ से दस मिनिट के लिए इसको पकाएंंगे लो टू jokingेशल फ्लेम पर और भीच भीच में इसको चलाते रहेंगे कम से तो यहां पर देखिए, आठ से दस मिनिट हो गया है, और सेम आलो थोड़ा सा सौप्ट हो गये हैं, पर अच्छी तरह से पकाने ही है, यह अभी भी कच्छा है, तो अभी हम यहां पर डालेंगे कुछ मसाले, तो यहां पर मैंने हापटी स्पुन ये धन्या पाउडर और हाप तो थोड़ा सा पक चुके हैं, देखिए, मैं आलो एक तोड़ के दिखाती हूँ, थोड़ा सा यहां पर कसर बाकी है, अल्मस्ट पक चुका है, तो यह टमाटर पकने के साथ साथ आलो भी असानी से पक चाएगा, तो इसको ढख करके और चार से पांच मिनिट के लिए हम प पक गया है, और यह आलो से भी अच्छी तरह से पक गया है, लाश्ट में हम गेस का फ्लेम को पूरी तरह से हाई कर लेंगे, ताकि यह हमारी से मालो थोड़ा सा खिला खिला बने, और इसको घरमा गरम रोटी चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत है अच्छा लगता है, इजी रेसिपी है, आप इसमें एक बर जरूर से ट्राइ कीजिए, अगर रेसिपी पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब से जरूर कीजिएगा, थैंक्स पर वाचिंग, थैंक्यू